मल्टीपल स्टेटमेंट वाला में तो इसमें हमारा बस इफ़ नहीं, इसमें if else भी रहेगा। तो अब उसी के बेस पे जैसे ये हमारा जो कंडीशन है हमने ऑलरेडी देख चुके हैं कि ट्रू या फॉल्स होने पे हमारा एक अगर ट्रू होता है तो डिफरेंट स्टेटमेंट है और फॉल्स होगा तो डिफरेंट स्टेटमेंट है एग्जीक्यूट होने के लिए, बाकी जो है फ्लो बना रहेगा। अब क्या है कि हमारा program to check if the number is even और ऑड, यहाँ पे नंबर इज़ इवन और ऑड, यहाँ पे मैंने ये प्रोग्राम तो कुछ और लिखा और प्रोग्राम किसी और चीज़ का लिख दिया। यहाँ पे नंबर इज़ पॉजिटिव और नेगेटिव, राइट। तो अब यहाँ पे क्या है कि हम यूज़र से नंबर लेते हैं, राइट। तो यहाँ पे हमने नंबर ले लिया नम। अब क्या है कि चेक करें, अब क्या है कि नंबर, नंबर हमारा क्या हो सकता है, या तो ज़ीरो हो सकता है, या ज़ीरो से छोटा हो सकता है, या ज़ीरो से बड़ा हो सकता है, और इसके अलावा कोई हमारा नंबर नहीं हो सकता। ज़ीरो से अगर छोटा हुआ तो नेगेटिव हो जाएगा, बड़ा हुआ तो पॉजिटिव हो जाएगा। तो अब यहाँ पे मैं चेक कर रहा हूँ if num is greater than और इक्वल टू ज़ीरो, अगर ग्रेटर देन या इक्वल टू ज़ीरो रहे तो हम प्रिंट कर देंगे percent D is a positive number. यहाँ पे परसेंट डी ये सब मुझे नहीं लगता कि एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है, अगर क्लियर नहीं है तो आप जाके दोबारा से प्रीवियस वीडियोस देख लो। फिर उसके बाद क्या है कि अगर नंबर या तो ज़ीरो होगा या ज़ीरो से बड़ा होगा तो हमारा पॉजिटिव, एल्स यानी कि अब क्या एल्स हमारा क्या हो जाएगा, प्रिंट एफ वो नंबर नेगेटिव होगा। अब एल्स क्या है, यहाँ पे हमें कंडीशन चेक करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही, क्यों? क्योंकि हमें जो नंबर लाइन हमने पढ़ा है तो यहाँ पे क्या है, ज़ीरो होगा, यहाँ पे नेगेटिव होगा, यहाँ पे पॉजिटिव होगा। तो अगर हमने यहाँ वाला चेक कर लिया फर्स्ट कंडीशन में, if number is greater than और इक्वल टू ज़ीरो, तो जाहिर है जो रिमेनिंग बचेगा वो नेगेटिव होगा, तो else print F number is negative. तो ये हमारा ये जो मल्टीपल स्टेटमेंट वाला ये है इस कंडीशन पे बेस्ड था। तो ये क्लियर प्रोग्राम लिखना चाहो तो लिख सकते हो, लेकिन हाँ लिखना क्या चाहो, जितने भी प्रोग्राम यहाँ पे मैं कर रहा हूँ तो वो खुद से एक बार करके आप लोग क्रिएट करो और फिर उसको एग्जीक्यूट करो तो बहुत मतलब समझ में आएगा। क्यों? क्योंकि अभी तो लग रहा है कि सही है, लेकिन जब एक बार आप टाइप करोगे फिर छोटी छोटी चीज़ें जो मिस्टेक्स हो जाती हैं तो वो फिर क्लियर होगा। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि एक बार एटलीस्ट प्रोग्राम को अपने सिस्टम पे टाइप करो और फिर रन करो।